नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल IGNOU WALA पर। आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, किसी भी सब्जेक्ट कोड की फ्री कॉन्सेप्ट क्लासेस और क्वेश्चन पेपर सीरीज देख सकते हैं। तो ये जो पेपर है आपका, ये 19 तारीख को होने वाला है। इसका दिसंबर का पेपर हमें नहीं मिला, लेकिन जून 2023 का पेपर हमारे बिल्कुल सामने खुला हुआ है। इसी पेपर के बेस पर मैं आपको पेपर का पैटर्न, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बता दूंगा। यदि आप इसकी कॉन्सेप्ट क्लास चाहते हैं तो आप इसी क्लास के नीचे कमेंट कर दीजिए कि सर हमें इसकी कॉन्सेप्ट क्लास भी चाहिए, तो हम आपको उसे प्रोवाइड कराएंगे फ्री ऑफ कॉस्ट। तो देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं भाषा विज्ञान और हिंदी, यानी लैंग्वेज साइंस की बात होगी और हिंदी भाषा की यहाँ पर क्या होगी, बात होगी। कितने नंबर का पेपर, 50 नंबर का पेपर। कितने घंटे, 2 घंटे मिलेंगे, मतलब छोटा पेपर होता है। बात करेंगे हिंदी भाषा में साइंस का इस्तेमाल किस प्रकार होता है, विज्ञान का इस्तेमाल हिंदी भाषा में किस प्रकार होता है, उसको लेकर ही सब्जेक्ट कोड है। ठीक है, सवाल देखेंगे किस लेवल के यहाँ पर बनेंगे। देखिए कुल 5 प्रश्नों के उत्तर आपको देने हैं। हर भाग में से कम से कम आपको 3 प्रश्नों के और खंड ख में से आपको 2 प्रश्नों को उत्तर देने हैं। ऐसा नहीं कहीं से कितने भी कर लिए, साफ साफ लिखा हुआ है जो खंड क है वहां से कितने क्वेश्चन, 3 प्रश्न, और खंड जो ख है वहां से कितने प्रश्न, दोनों प्रश्न आपको क्या करने, अटेम्प्ट करने। टोटल 5 प्रश्न करने, 20 नंबर का एक क्वेश्चन। पर यहां पर अगर ये पेपर 50 नंबर का है तो आप कहेंगे सर 50 नंबर का है तो 10 नंबर के क्वेश्चन होंगे। अभी 10 नंबर का क्वेश्चन आपको कितने शब्दों में करना होगा, 400 शब्दों में करना होगा, 400 वर्ड्स में आपको ये करना होगा। इसके लिए मैंने एक वीडियो भी बनाई थी, इसमें मैंने आपको बताया था कि आंसर राइटिंग कैसे करें, है ना, कितने आप कह सकते हैं शब्दों में कितना वो लिखा जाना चाहिए, वर्ड लिमिट का ध्यान कैसे रखें, वो सब मैंने आपको बताया हुआ है पहले ही। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन देखिए, भाषा विज्ञान की पाश्चात्य परंपरा क्या है, वेस्टर्न कल्चर, वेस्टर्न ट्रेडिशन क्या है, किसको लेकर, भाषा विज्ञान को लेकर वेस्टर्न कल्चर क्या है, ये आपसे पूछा है। तो आपको पता है लैंग्वेज साइंस हर देश की परंपरा में क्या होती है, डिफरेंट होती है। भारतीय परंपरा में क्या है, ये क्वेश्चन भी आ सकता है, पाश्चात्य परंपरा क्वेश्चन आपसे पूछ लिया है। संरचनात्मक भाषा विज्ञान और समाज भाषा विज्ञान में अंतर, तो दो प्रकार के भाषा विज्ञान होते हैं दोस्तों, एक होता है संरचनात्मक भाषा विज्ञान और एक होता है क्या आपका वर्सेस लगा लेना समाज भाषा विज्ञान। तो संरचनात्मक और समाज भाषा विज्ञान में अंतर का क्वेश्चन यहाँ पे पूछा है। ठीक है, रूप, शब्द और पद को परिभाषित करते हुए उनका पारस्परिक अंतर बताइए। देखिए रूप क्या होता है, शब्द तो आपको पता ही है, वर्णों का समूह, वर्णों का एक सार्थक समूह, वर्णों का सार्थक समूह क्या कहलाता है दोस्तों, आप कह सकते हैं शब्द कहलाता है। पद क्या होता है, शब्दों का, शब्दों का सार्थक समूह, शब्दों का सार्थक समूह, ठीक है, क्या कहलाता है आपका, पद कहलाता है। पद में आपके 2 शब्द हो सकते हैं, 3 शब्द हो सकते हैं, लेकिन पूर्ण अर्थ नहीं देते। याद रखना, यदि पद पूर्ण अर्थ देने लगेगा तो पद नहीं, फिर वो वाक्य हो जाएगा। ठीक है, चलिए प्रेक्ति क्या होता है, प्रेक्ति का विश्लेषण का महत्व। देखिए क्वेश्चन को पढ़ते कैसे हैं पेपर में, ये क्वेश्चन है डिफिकल्ट सा लग रहा है देखने में, समझ में ही नहीं आ रहा क्योंकि दोनों को इससे जोड़ रखा है, हुए बताते हुए शब्द से दो क्वेश्चन जोड़े हुए हैं इसमें, कैसे अलग अलग करेंगे दोनों क्वेश्चन को। प्रेक्ति का अर्थ, प्रेक्ति का एक तो अर्थ आपसे पूछा है एक क्वेश्चन, दूसरा इसका क्या पूछा है डायरेक्टली महत्व, ये है क्वेश्चन। बताओ कितनी आसानी से मैंने दोनों क्वेश्चन छांट लिए, प्रेक्ति का अर्थ, प्रेक्ति का महत्व। क्लियर, समझ में आई। आगे देखिए हिंदी की स्वनिमिक समस्याएं बताइए। स्वनिमिक, स्वनिमिक मतलब जो आप कह सकते हैं स्वनिम से संबंधित हो, स्वनिम समझते हो, स्वनिम मतलब आप कह सकते हैं, स्वनिम मतलब ध्वनि से संबंधित समस्याएं जो है हिंदी भाषा की, ध्वनि से संबंधित समस्याएं क्या होती हैं, स्वनिक समस्याएं होती हैं, स्वनिक समस्याएं होती हैं, उन पर चर्चा करनी है। हिंदी में अनुवाद से जुड़ी समस्याएं, अनुवाद की क्या समस्याएं क्या हैं, ठीक है, उनका समाधान क्या है। पांच नंबर में आप समस्या बता देना, पांच नंबर में यहाँ पर क्या बताना है आपको, उनका समाधान बताना है, ठीक है। ठीक है, कॉन्सेप्ट क्लास यदि आपको वास्तव में चाहिए तो आप कमेंट कर देना। फिलहाल हम क्वेश्चन पेपर डिस्कशन कर रहे हैं तो मैं आपको समझा रहा हूँ क्वेश्चन को एग्जाम में पढ़ना किस तरीके से है, क्वेश्चन में से कीवर्ड्स कैसे निकाले जाते हैं, क्वेश्चन चाहे कुछ भी पूछा हो, ठीक है, हमें क्या लिखना वो मैटर करता है। किन्हीं दो में अंतर कीजिए। अब ये तो बिल्कुल जनरल बेसिक क्वेश्चन हो गया खंड बी के। स्वर और व्यंजन में अंतर आपको पता है, स्वर जो होते हैं हिंदी वर्णमाला में, स्वर जो होते हैं आप कह सकते हैं बिना किसी अन्य वर्ण की सहायता क्या होते हैं, स्वतंत्र उच्चारण इनका किया जा सकता है। इनका उच्चारण क्या होता है, स्वतंत्र उच्चारण इनका किया जा सकता है। एक तो इनका यही बेस हो गया, स्वतंत्र उच्चारण इनका हो सकता है। व्यंजन जो होते हैं इनका उच्चारण स्वर की सहायता से होता है, तो इनका उच्चारण कैसे होता है, स्वर की सहायता से। स्वर की सहायता से इनका क्या किया जाता है, उच्चारण इनका किया जाता है। यही यहाँ का कॉन्सेप्ट बनता है आपका, स्वर की सहायता से जिनका उच्चारण किया जाए उन्हें व्यंजन कहते हैं। तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कितने स्वर और कितने व्यंजन होते हैं, ये आपको यहाँ पर बताना है। कोड मिश्रण और कोड अंतरण में क्या अंतर होता है, कोड मिश्रण, कोड मिश्रण और कोड अंतरण में क्या अंतर होता है। ये विकारी और अविकारी शब्द इंपॉर्टेंट और सबसे सिंपल क्वेश्चन। आप मुझे बताइए विकारी शब्द क्या होते हैं, जिनमें लिंग वचन कारक के कारण क्या हो जाए, बदलाव उत्पन्न हो जाए। विकारी मतलब बदलाव, जिनमें बदलाव उत्पन्न हो जाए, बदलाव हो जाए वो विकारी शब्द। जिनमें बदलाव ना हो सके इन्हें अव्यय शब्द भी कहते हैं। अव्यय शब्द कितने प्रकार के होते हैं, कहीं कहीं आपको चार प्रकार अव्यय शब्द के देखने के लिए मिलेंगे, कहीं कहीं पांच पांच प्रकार, ठीक है। तो ये क्वेश्चन कॉमन है, इसमें आप देख सकते हैं। पश्चिमी हिंदी, पश्चिमी हिंदी और पूर्वी हिंदी में क्या डिफरेंस होता है, ये क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक। निम्नलिखित में से भी किन्हीं दो पर क्या करनी है आपको, टिप्पणियां करनी है। चार ऑप्शन है, दो पर टिप्पणी करनी है। देखिए संप्रेक्षण का सामाजिक परिप्रेक्ष्य, आपको बताना है संप्रेक्षण का समाज में किस प्रकार इस्तेमाल होता है। परिप्रेक्ष्य के तरह मतलब ये होता है कि इन द कंटेक्स्ट, एक वर्ड आपने इंग्लिश में सुना होगा कंटेक्स्ट, समाज के संदर्भ में संप्रेक्षण यानी कम्युनिकेशन का क्या योगदान है। अब देखिए पूरी सोसाइटी, सिर्फ और सिर्फ किससे बनी होती है? संप्रेक्षण से बनी होती है, है ना। आपस में बातचीत नहीं होगी तो आप कहेंगे सर किस तरीके से क्या हो पाएगा, सोसाइटी के अंदर लेन देन हो पाएगा, किस तरीके से एक समाज का निर्माण होगा। समाज का निर्माण ही सिर्फ और सिर्फ किसके बेस पर होता है? संप्रेक्षण के माध्यम से होता है। मैंने किसी को कोई बात कही, सामने वाला जब सुनेगा तभी तो क्या होगा, संप्रेक्षण हो पाएगा। हिंदी, उर्दू और हिंदुस्तानी, आपको पता है हिंदी जो है एक भाषा है अपने आप में संपूर्ण, उर्दू भी क्या है, एक भाषा है। जब हिंदी भाषा के, उर्दू भाषा के शब्द हिंदी में लेके आते हैं तो उन पे क्या लगाते हैं, नुक्ता लगाते हैं। जैसे जहाज शब्द है, जहाज है ना, तो जहाज शब्द है आपका, अखबार शब्द है, क्या दोस्तों आपका अखबार शब्द है, है ना, ये चीज़। तो ये जो है उर्दू के शब्द हैं। और जब हिंदी और उर्दू भाषा को मिलाकर जो भाषा बनी है उसे हिंदुस्तानी कहते हैं, कहीं कहीं पे इसे हिंदवी भी कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? हिंदवी भी कहते हैं, हिंदुस्तानी भाषा हम इसे कह सकते हैं। क्लियर, यहाँ तक बात समझ में आई। साहित्यिक अनुवाद क्या होता है, इसका बहुत बड़ा योगदान है। साहित्य आपको पता ही है, रचनाएं। साहित्य बोले तो दोस्तों रचनाएं, है ना, जैसे आपकी किताबें हो गई, कहानियां हो गई, अनेक प्रकार की पुस्तकें हो गई, वो सब चीज़ें क्या है, साहित्य है। और साहित्य अलग-अलग भाषाओं में लिखा जाता है। जब साहित्य को लिखा जाता है तो एक भाषा से दूसरे भाषा में उसका क्या किया जाता है, ट्रांसलेशन किया जाता है, अनुवाद किया जाता है। अनुवाद एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें भाषांतरण किया जाता है। आप कहेंगे सर क्या किया जाता है, भाषांतरण करना क्या कहलाता है आपका, अनुवाद कहलाता है। ठीक है। शैली विज्ञान क्या है? शैली विज्ञान मतलब किसी भी चीज़ को लिखने का जो तरीका होता है, किसी भी आप कह सकते हैं रचना को, किसी भी कृति को लिखने का जो तरीका होता है वो अलग-अलग शैलियाँ होती हैं। यथार्थपरक शैली हो सकती है, वर्णनात्मक शैली हो सकती है, रचनात्मक शैली हो सकती है, सृजनात्मक शैली हो सकती है। तो डिफरेंट तरीके होते हैं किसी भी चीज़ को लिखने के। इन्हीं डिफरेंट तरीकों को शैली विज्ञान के अंतर्गत पढ़ा जाता है। तो उम्मीद है ये आठ मिनट के शो में आठ मिनट में मैंने आपको पूरा क्वेश्चन पेपर समझा दिया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से दो से तीन इंपॉर्टेंट रिपीटेड क्वेश्चन आएंगे। आज के लिए केवल इतना ही। थैंक यू, धन्यवाद, नमस्कार। कॉन्सेप्ट क्लास चाहिए तो आप कमेंट कर देना, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।